नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बीजीटी न्यूज़ नेटवर्क पर और मैं हूं आपके साथ विपिन चौधरी। आज हमारे साथ एक बहुत ही खास मेहमान, युवा राजनीति के बड़े चेहरे, भाजपा युवा मोर्चा के पूर्व जिला अध्यक्ष चौधरी गुरदेश जी मौजूद हैं। और अभी कल ही डॉक्टर धर्म सिंह सैनी, जो 2017 में यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़े और चुनाव जीते, प्रदेश सरकार में आयुष मंत्री भी बने, अब भाजपा छोड़कर समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए हैं। यानी समाजवादी पार्टी ने यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका देने का काम किया है। आज इसी विषय पर हम gurdesh chaudhary जी से बात करेंगे। गुरदेश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका बीजीटी न्यूज़ नेटवर्क पर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका विपिन जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
समाजवादी पार्टी ने तो यहाँ nakur vidhansabha पर बड़ा झटका भाजपा को देने का काम किया है। अब विधानसभा चुनाव नज़दीक है, तो भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से यहाँ nakur vidhansabha पर इस बड़े झटके से उभर पाएगी?
पहली तो बात विपिन जी, मैं आपको बात बताऊं कि समाजवादी ने भारतीय जनता पार्टी को कोई झटका नहीं दिया। झटका अगर दिया है तो भारतीय जनता पार्टी ने समाजवादी को झटका दिया है, क्योंकि एक फुस कारतूस हमारा, जिसकी आप कल आप न्यूज़ के माध्यम से आप लोग भी फील्ड में थे, किस कदर जनता के बीच में एक उत्साह है धर्म सिंह सैनी का पार्टी छोड़ने के, क्योंकि 20 साल से विकास से बहुत सैकड़ों दूर चला गया था हमारा ये विधानसभा क्षेत्र। और मैंने लगभग डेढ़ साल पहले घोषणा कर दी थी कि धर्म सिंह सैनी पार्टी छोड़ेगा, क्योंकि ये लोग कहीं भी नहीं रह सकते, ये भारत, भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से जुड़ ही नहीं सकते। ये लोग तो इनकी डिक्शनरी में कोई विकास का कोई एजेंडा नहीं है, इनकी डिक्शनरी के अंदर कोई विकास आज तक नहीं किया। जनता में इतनी खुशी है क्योंकि जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ी है, इसलिए जनता ने खुशी हुई कि एक ऐसा व्यक्ति जिसकी वजह से 20 साल से इस क्षेत्र के अंदर कोई विकास नहीं हो पाया, तो झटका समाजवादी को है कि एक फुस कारतूस जिसका भारतीय जनता पार्टी टिकट भी नहीं कर रही थी, और हमेशा लगभग आप डेढ़ साल से देख रहे होंगे कि जनता ने पूरी तरह से उनको नकार दिया था।
आप तो डॉक्टर धर्म सिंह सैनी को फुस कारतूस बता रहे हैं, लेकिन लगातार चार बार से आपके विधायक हैं और अब समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए हैं। मुस्लिम और सैनी गठजोड़ चुनाव जीतने का उनका बड़ा दावा है।
देखो विपिन जी, आप जानते हैं कि हर बार चुनाव हिंदू मुस्लिम पे नहीं जीता जाता। आज इस देश के अंदर, इस प्रदेश के अंदर योगी जी की बहुत अच्छी लहर चल रही है। पाँच साल तक योगी जी ने बिना भेदभाव के काम किया है। लोगों, गरीब लोगों के लिए रोजगार एवं गैस सिलेंडर, बहुत अनेकों योजनाएं। आप देखो, कल बहुत लोगों ने कहा कि मुस्लिम भाइयों ने भी कहा कि हमारे निःशुल्क मकान बनाए गए।
और दूसरी बात, सैनी समाज, सैनी समाज भारतीय जनता पार्टी का समाज है। सैनी समाज हमेशा भारतीय जनता पार्टी के साथ रहा है और बड़े बड़े धुरंधर भारतीय जनता पार्टी के अंदर सैनी समाज के हैं। हमारे जसवंत सैनी जी है, आपके महेंद्र सैनी जी है, बहुत संगठन के मजबूत सिपाही जो वर्षों से भारतीय जनता पार्टी के लिए काम कर रहे हैं। तो सैनी समाज उन लोगों के साथ खड़ा है और हिंदुत्व के साथ खड़ा है।
उनके साथ तो सर्व समाज का वोट है। उन्होंने तो बड़ा चैलेंज कर दिया है, मुख्यमंत्री को चैलेंज कर दिया है, उप मुख्यमंत्री को चैलेंज कर दिया है और प्रदेश अध्यक्ष को चैलेंज कर दिया है। उन्होंने कहा है कि आइए मैं निर्दलीय चुनाव लड़ता हूं, मेरे सामने चुनाव लड़कर तो दिखाइए।
विपिन जी, मैं कल देख रहा था माननीय मंत्री जी का इंटरव्यू। उस इंटरव्यू में जिस तरह उनकी भाषा और उकसाए हुए हैं, गुस्से में बात कर रहे हैं, वो बौखलाए हुए हैं। निर्दलीय की बात आप, मैं उनको चैलेंज करता हूं, आप लड़िए निर्दलीय चुनाव। भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता आपके सामने चुनाव लड़ेगा और आपको दस हजार की संख्या आप पार नहीं कर पाएंगे। उत्तर प्रदेश के अंदर योगी जी की बहुत जनता के बीच में इतना अच्छा उत्साह है, इसको त्यौहार की तरह 2022 को जनता ले रही है। वो योगी जी दोबारा 10 तारीख को शपथ लेने जा रहे हैं।
मंत्री जी ने तो बड़ा आरोप भारतीय जनता पार्टी पर लगाया है, मुख्यमंत्री पर लगाया है कि पूरे पाँच साल में शोषितों, वंचितों, बेरोजगारों और पिछड़ों का सरकार ने ख्याल ही नहीं किया। लगातार ये लोग अपने हकों के लिए लड़ते रहे।
आज 5 साल बाद सत्ता में रहकर आज उन्होंने याद आई कि वंचितों, वंचित हो गए, पिछड़ों के बारे में नहीं सोचा। आज जब चुनाव की घोषणा होगी तब याद आया। मैं आपको क्लियर करना चाहता हूं, आप अपने सर्वे से पता भी कर लीजिए, आप फील्ड के लोग हो, फील्ड में आप लोगों को सब जानकारी है कि nakur vidhansabha के अंदर कोई उनको स्वीकार नहीं कर रहा था कि भारतीय जनता पार्टी उन्हें चुनाव लड़ाना नहीं चाह रही थी। कोई उनका कोई अस्तित्व नकुड़ के अंदर है ही नहीं। आप जनता के बीच जाइए, आज सैनी समाज के बीच में जाइए, आप आप देखिए कितने लोगों ने उनके साथ भारतीय जनता पार्टी को छोड़ा है। लोगों के अंदर उत्साह है, हर वर्ग उनके साथ में है। माननीय मुख्यमंत्री जी को मजबूत करना चाहते हैं, देश के प्रधानमंत्री के साथ में है। इतनी अच्छी सरकारें चली है, बिना भेदभाव के सरकारें चली है।
उन्होंने तो बड़ा आरोप लगाया है कि एक विशेष वर्ग के लिए मुख्यमंत्री जी काम करते हैं।
नहीं है, ऐसा तो नहीं है। आप मंत्रिमंडल में देख लीजिए, धर्म सिंह सैनी को मंत्री बनाया था। आप बताइए, हमारे जसवंत सैनी जी आयोग के अध्यक्ष है, पिछड़े आयोग के अध्यक्ष है। हमारे गुर्जर समाज को मंत्री बनाया, कटारिया जी मंत्री है। सभी लोगों को साथ लेकर योगी सरकार चली थी और आगे भी सभी वर्गों को ध्यान में रखते हुए सरकार आगे काम करेगी।
गुरदेश जी, जनता में चर्चाएं तो ये हैं कि आप लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं और 2017 में आपकी भी कहीं ना कहीं nakur vidhansabha से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर बड़ी दावेदारी थी, लेकिन ऐन मौके पर डॉक्टर धर्म सिंह सैनी ने एंट्री मारी, टिकट लिया और चुनाव जीत गए। अब 2022 का विधानसभा चुनाव होने जा रहा है। आपने अभी कुछ महीनों से डॉक्टर धर्म सिंह सैनी के खिलाफ मोर्चा खोला हुआ था, तो आप भी कहीं ना कहीं टिकट की लालसा आपके मन में है, ऐसी जनता में चर्चाएं हैं, इसलिए मंत्री जी का आप विरोध कर रहे थे।
नहीं, ऐसा नहीं है। मैं भारतीय जनता पार्टी का समर्पित कार्यकर्ता हूँ और मैंने लगभग डेढ़ साल से धर्म सिंह सैनी के लिए घोषणा कर दी थी कि ये स्वार्थी लोग हैं, ये अवसरवादी लोग हैं, ये भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को ए, समझ नहीं पा रहे, ना भारतीय जनता पार्टी के साथ अपना समन्वय स्थापित कर पा रहे हैं। और रही बात मेरे चुनाव लड़ने की, मैं भारतीय जनता पार्टी का समर्पित कार्यकर्ता हूँ। मेरी अभी इच्छा नहीं है चुनाव लड़ने की। मेरे से सीनियर बहुत लोग हैं, जैसे अपने अगर गुर्जर समाज की बात करें, पदम सिंह ढैकी जी बहुत प्रबल दावेदार है और पुराने कार्यकर्ता है जिन्होंने पार्टी को 30 से 35 साल दी है। उन्हीं के साथ जसवंत सैनी जी है, बहुत लोग इस तरह से, मैं नाम लूँगा, बहुत लंबी लिस्ट है। भारतीय जनता पार्टी में मेरे से बहुत सीनियर लोग हैं जिन्हें पार्टी को चुनाव लड़ाना चाहिए। पार्टी के कर्मठ कार्यकर्ता को जो पार्टी के लिए 30 साल या 40 साल पार्टी को दी है, उन लोगों को मैं आपके माध्यम से पार्टी से अपील करता हूं कि उन लोगों को चुनाव लड़ाना चाहिए जो पार्टी के कैडर है, जो पार्टी को नहीं छोड़ सकते। तो ऐसे लोगों को चुनाव लड़ना, मेरा कोई मतलब नहीं है चुनाव लड़ने का। मैं संगठन के लिए काम करूंगा, संगठन को मजबूत करूंगा। और मैं nakur vidhansabha में मेरी बहुत बड़ी जिम्मेदारी बन गई है कि मैं जो भी प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी का आएगा, मैं उसको पूरी शक्ति के साथ चुनाव लड़ाने का काम करूंगा।
अब सवाल ये है गुरदेश जी, आपकी भी nakur vidhansabha है, तो nakur vidhansabha पर भारतीय जनता पार्टी की जीत किस तरीके से होगी? क्योंकि इमरान मसूद भी समाजवादी पार्टी में हैं और डॉक्टर धर्म सिंह सैनी भी समाजवादी पार्टी में हैं, और यही इमरान मसूद भी और डॉक्टर धर्म सिंह सैनी ही पहले और दूसरे नंबर पर आते रहे। अब तो ये एक हो गए हैं, इनकी तो बड़ी ज़बरदस्त ताकत हो गई है।
विपिन जी, ये चुनाव और आसान हो गया है। आपने पहले सुना होगा, जो बोटी बोटी करने वाला व्यक्ति समाजवादी में शामिल हो गया और उसके उपक्ष जनता ने धर्म सिंह सैनी को विधायक बनाया था। जनता इनके गठबंधन को पहले ही समझ चुकी थी। डेढ़ साल पहले मैंने घोषणा कर दी थी कि ये लोग एक है, ये लोगों को गुमराह करते हैं। आपने देखा होगा अखिलेश यादव अपने इमरान मसूद की पोस्ट भी नहीं डाल रहे हैं, कोई ट्वीट नहीं किया उन्होंने। उन्होंने पता है कि ये बोटी बोटी वाला अब नहीं चलेगा, गलत भाषा का प्रयोग नहीं होगा। और ये पहले भी एक थे, ये पहले भी एक थे, एक दूसरे को जो है ये एक दूसरे को फायदा पहुंचाते थे।
लेकिन डॉक्टर धर्म सिंह सैनी के लिए तो अखिलेश यादव ने पोस्ट किया है, ट्वीट भी किया है, सामाजिक न्याय की लड़ाई के बड़े योद्धा।
बिल्कुल अब की बार पता लगेगा। और मेरे ख्याल से अखिलेश जी सोच रहे होंगे कि ये भारतीय जनता पार्टी का जितना भी वो, असल में अखिलेश जी ये सोच रहे हैं कि इस तरह से जनता आपके बहुत विधायक टूट के आ रहे हैं, कोई मंत्री टूट के आ रहे हैं, उन्हें ये नहीं पता जब समुद्र में लहरें आती है ना तो जो गंध होता है वो एक साइड में लग जाता है। तो ये गंध है, वो इन्हें कुछ और सोच रहे हैं, गंध है। भारतीय जनता पार्टी उन लोगों को चुनाव लड़ाना नहीं चाह रही थी। आप क्षेत्र की आवाज़ देखिए, क्षेत्र में इतना विरोध धर्म सिंह सैनी का था। अब अखिलेश जी देखिए आके अपना सर्वे कराइए, कहाँ है धर्म सिंह सैनी। अब हिंदू मुस्लिम का चुनाव नहीं है, जनता योगी जी के साथ में है और जो भी प्रत्याशी आएगा कमल का फूल, और योगी और नरेंद्र मोदी जी हर सीट पे चुनाव लड़ने जा रहे हैं और मजबूती से 10 तारीख को हम दोबारा फिर सत्ता में आ रहे हैं।
लेकिन गठबंधन का, समाजवादी पार्टी का, राष्ट्रीय लोकदल का तो बड़ा दावा है कि अब की बार तो 2022 की जो विधानसभा चुनाव है उसकी गद्दी पर अखिलेश यादव जी बैठेंगे और योगी महाराज जी को तो मठ में जाना पड़ेगा।
विपिन जी, मैं आपको बताना चाहता हूं, कवाल कांड आज तक जनता नहीं भूली है। मुजफ्फरनगर का दंगा उसको कैसे भूल सकती है? दंगा करने वाले लोग जिन्होंने हमारी बहन बेटियों की इज्जत को लूटने का काम किया, हमारे दो भाई सचिन और गौरव की सरेआम हत्या कर दी गई, उन लोगों की शहादत को कैसे भूल सकते हैं? और हमारा जाट समाज इतना अभिज्ञ नहीं है, उन्होंने उस समय भी समाजवादी सरकार में मुंह तोड़ जवाब दिया था और देख लेना आने वाली तारीख को मुंह तोड़ जवाब देगा हमारा समाज। ये राष्ट्रवादी समाज है, ये कभी इससे अलग नहीं हो सकता। और कवाल कांड बहुत बड़ा कांड था, हत्याएं हुई, हमारे दो भाइयों की हत्या कर दी गई खुलेआम। आप देवबंद की बात करें, देवबंद में पहले फतवे जारी होते थे समाजवादी सरकार में, बताइए कितने फतवे आज इस बीजेपी की सरकार में से किसी मस्जिद में से हुआ हो? एक फतवे का बताइए। वंदे मातरम नहीं बोलते थे, आप वंदे मातरम बोल रहे हैं। हमारे अखिलेश जी मंदिर नहीं जाया करते थे, जब से योगी जी की सरकार आई मंदिर की बात करने लग गए। तो ये बहुत बड़ी बात है। और हमारा समाज लोकदल का कुछ नहीं है, हमारा जाट समाज भारतीय जनता पार्टी के साथ है और कवाल कांड अब तक उनके दिमाग में है, वो भूले नहीं है और हमारे गौरव सचिन की शहादत बेकार नहीं जाएगी, ये मुझे पूर्ण विश्वास है।
जयंत चौधरी तो लगातार ये बात कहते हैं कि मुख्यमंत्री जी ने अपने पूरे पाँच सालों में विकास कार्य तो प्रदेश में कहीं कराया नहीं, केवल पलायन के मुद्दे को हवा दी।
विपिन जी, अखिलेश यादव हो या अपने जयंत चौधरी जी हो, लगभग पाँच साल वह अपने कमरे से बाहर भी नहीं, वो ट्यूट ट्यूट खेलते रहे, सिर्फ ट्यूट का खेल खेला। उन्हें जनता का पता ही नहीं है, फील्ड का पता ही नहीं है कि फील्ड में क्या विकास हुआ है। अगर वो जनता के बीच में जाएंगे, जनता को समझेंगे, तब विकास का पता लगेगा ना। वहीं से ट्यूट ट्यूट खेलने से विकास की कैसे जानकारी मिलेगी? आज विकास की बात पूरे प्रदेश के अंदर इतनी ज़बरदस्त लहर भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में चल रही है, उनको देखना चाहिए। ऐसा नहीं है विकास के आप सड़कों का जाल देखिए, आप कितनी सड़कें बन गई, क्यों विकास नहीं है? क्योंकि वो घर से बाहर निकले ही नहीं। अब किसान आंदोलन के नाम पर वो बाहर आए थे, पर वो भी उनका मिशन फेल हो गया और प्रधानमंत्री जी ने किसानों के मान सम्मान रखते हुए बिल को वापस लिया और कहा कि मेरे लिए वो बिल भी मेरे लिए देश हित में था और मैं आज इस बिल को ले रहा हूँ, वो भी देश हित में है। तो उनका एजेंडा फेल हो गया।
अखिलेश यादव जी तो लगातार ये बात कह रहे हैं कि श्री कृष्ण भगवान मेरे सपने में आते हैं और कहते हैं कि बेटा 2022 में तो आपकी ही सरकार बन रही है।
बिल्कुल, अब कम से कम मंदिरों के नाम पर, भगवानों के नाम पर उनको स्वप्न तो आने लग गए। पल पहले वो खुश होते थे जब उनके पिताजी ने कार सेवकों पर गोली चलाई थी, तब उन्हें सपना क्यों नहीं आया? स्वप्न देश के प्रधानमंत्री मोदी जी बनने के बाद और उत्तर प्रदेश में योगी जी बनने के बाद सपने आने लग गए। ये तो बहुत अच्छी बात है कि उन्हें भी ज्ञात हो गया कि मैं हिंदू हूँ। अब ये पता नहीं जनेऊधारी हिंदू है या कौन से हिंदू है, पर जनता नहीं भूली वो कार सेवकों पर जो गोली चली थी, उसी का परिणाम है आज अयोध्या में भव्य राम मंदिर बन कर तैयार है और हिंदुत्व को मजबूत हुआ है। एक ऐसा मुख्यमंत्री जो मंच के माध्यम से कहता है कि हमें हिंदू होने पर गर्व है, ये बहुत बड़ी बात है।
गुरदेश जी, आप युवा मोर्चा के जिला अध्यक्ष रहे हैं और 2014 का जो लोकसभा चुनाव हुआ उसमें आपने यहाँ जनपद सहारनपुर की यदि मैं बात करूँ तो रिकॉर्ड युवाओं को यहाँ से भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराने का काम किया, उन्हें सदस्यता दिलाई। पूरे प्रदेश में सहारनपुर उस समय नंबर वन पर था। आप राजनीति में हैं और कहीं ना कहीं मन में आपके भी ये लालसा होगी कि कहीं ना कहीं चुनाव लड़ा जाए। तैयारी भी आप जो है पिछले कुछ सालों से कर रहे हैं, तो जनता ये जानना चाहती है कि इस बार ये जो विधानसभा चुनाव है तो gurdesh chaudhary के मन में क्या है, चुनाव लड़ने की इच्छा है कि नहीं?
नहीं, अभी मेरी कोई इच्छा नहीं है। मेरी इच्छा है कि भारतीय जनता पार्टी का कर्मठ और पुराना कार्यकर्ता चुनाव लड़े, ये मेरी इच्छा रहती है, क्योंकि पुराना कार्यकर्ता पार्टी के पुराने कार्यकर्ताओं को, पुराने स्तंभों को समझ पाता है, पता होता है पुराने कार्यकर्ताओं को ये कितना पुराना है, कितना इसने मेहनत की है, कब से ये जुड़ा है। उन लोगों का सम्मान होना चाहिए। मेरे से पहले उन लोगों को पार्टी ने सोचना चाहिए। मेरी बहुत लंबा कैरियर है और मैं भारतीय जनता पार्टी का सच्चा कार्यकर्ता हूँ, मैं स्वार्थी कार्यकर्ता नहीं हूँ। मेरे लिए भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करना ही मेरा लक्ष्य है। और जब 2014 के अंदर मैं युवा मोर्चा का अध्यक्ष था, तब भी मैंने लगभग, मैं आपको बता दूं, पूरे देश में सर्वाधिक सदस्यता अगर हुई थी तो सहारनपुर में मेरे युवाओं के द्वारा की गई थी। और वो भी लक्ष्य ये था कि देश के प्रधानमंत्री उस टाइम उम्मीदवार आदरणीय मोदी जी थे, मोदी जी को मजबूत करने के लिए उस समय हम लगे थे। अब भी हम भारतीय जनता पार्टी में योगी जी को मजबूत करने के लिए अपनी पूरी टीम के साथ, पूरी साथ की साथ विधानसभा पे काम करने के लिए तैयार हूँ। जो पार्टी जिम्मेदारी देगी उसको बेखूबी निभाने का काम करूँगा। और मेरी अभी चुनाव राजनीति में जाने की इच्छा नहीं है, मैं संगठन का काम बेखूबी कर सकता हूँ, ऐसा मैं समझता हूँ।
चलिए, तो ये थे हमारे साथ में युवा मोर्चा के पूर्व जिला अध्यक्ष गुर्देश चौधरी जी, जिन्होंने 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर और अन्य कई मुद्दों पर बेबाक राय रखने का काम किया है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और इसके साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।